विश्वविद्यालय ने पिछले साल बीए सेकेंड ईयर के छात्रों के इतिहास के सिलेबस में राष्ट्र निर्माण में आरएसएस भी डाल दिया, मतलब इसकी पढ़ाई करी जानी है। अब देखिए कि आरएसएस ने असलियत में आज़ादी की लड़ाई में कोई योगदान नहीं दिया। उसका एक कारण है, उन्होंने अपने घर में बैठकर चिट्ठियाँ लिखी अंग्रेजों को कि लोगों को कुचल दो, इन्हें आज़ादी नहीं देनी है, आप कांग्रेस के द्वारा बुलाए गए क्विट इंडिया मूवमेंट को कुचल दो, लोगों को आज़ादी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग जनप्रतिनिधि है। ये संघियों का कहना था, क्योंकि कुछ संघी जो हैं वो नेता थे तो वो प्रतिनिधित्व करते थे, वे जनप्रतिनिधि थे, मगर वे भी चाहते थे कि लोगों को दबाए रखें, जो वो आज भी चाहते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये अकारण नहीं है, वे आज़ादी की लड़ाई में कोई योगदान इसलिए नहीं दे पाए क्योंकि बलिदान करने वाले लोगों को संघ जो है वो नीची नज़र से देखता है। उनका मानना है कि जो संघर्ष करते हुए अपने प्राणों को न्यौछावर कर दे, निश्चित रूप से उसके अंदर ही कोई त्रुटि होगी। ये मैं नहीं कह रही हूं, ये कहना है माधव राव सदाशिव राव Golwalkar का। और शहीदी परंपरा पर जो उनके मौलिक विचार है, मैं आपको उन्हें पढ़कर सुनाना चाहती हूं, ध्यान से सुनिए। कोट, निस्संदेह ऐसे व्यक्ति जो अपने आप को बलिदान कर देते हैं श्रेष्ठ व्यक्ति हैं और उनका जीवन दर्शन प्रमुखता पौरुषपूर्ण है। वे सर्वसाधारण व्यक्तियों से जो कि चुपचाप भाग्य के आगे समर्पण कर देते हैं और भयभीत और अकर्मण्य बने रहते हैं, बहुत ऊंचे हैं। फिर भी हमने ऐसे व्यक्तियों को समाज के सामने आदर्श के रूप में नहीं रखा है। हमने बलिदान को महानता का सर्वोच्च बिंदु जिसकी मनुष्य आकांक्षा करे नहीं माना है, क्योंकि अंततः वे अपना उद्देश्य प्राप्त करने में असफल हुए और असफलता का अर्थ है कि उनमें कोई गंभीर त्रुटि थी। इसका मतलब उनको लगता है कि जिन लोगों ने बलिदान दिए, जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी, जब भी जैसे भी, उनके अंदर कमी है, उनके बलिदान को ये कुछ नहीं मानते, तो ये सेना का सम्मान कैसे करेंगे।